Bharat Pay account delete कैसे करें? फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सो अगर आपने अपने बिजनेस के लिए भारत मर्चेंट पेमेंट ऐप को इंस्टॉल किया हुआ है और भारत पे में आपने अकाउंट क्रिएट किया हुआ है जिसे अब आप डिलीट करना चाहते हैं और नहीं जानते कि कैसे करते हैं, तो इस वीडियो में आपको Bharat Pay account को डिलीट करने की पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, अपने Bharat Pay account को डिलीट करने के लिए इस तरह से आपको भारत पे ऐप को ओपन करना है और फिर टॉप लेफ्ट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल नेम के साथ में आपको थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में अपने भारत पे प्रोफाइल को मैनेज करने के अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइज, यहाँ पर आपको सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर सेटिंग्स पेज में मिस्क ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद Bharat Pay account को डिलीट करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ से आप इजीली अपने भारत पे मर्चेंट अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप अपने Bharat Pay account को डिलीट कर देंगे तो सेम नंबर से आप अपने Bharat Pay account में ना तो लॉगिन कर पाएंगे और ना ही दोबारा से भारत पे में साइन अप कर पाएंगे। अगर आप इन फ्यूचर भारत पे का यूज़ करना चाहेंगे तो आपको अपने नए नंबर से Bharat Pay account को क्रिएट करना होगा, तभी भारत पे का यूज़ आप कर पाएंगे। यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अपने Bharat Pay account को डिलीट करने की जगह पर अपने अकाउंट से साइन आउट कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर लॉग आउट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा, जिसके बाद आप अपने Bharat Pay account से लॉग आउट हो जाएंगे। लॉग आउट करने के बाद कभी भी आप अपने फ़ोन नंबर पर क्लिक करके दोबारा से Bharat Pay account में लॉगिन कर सकते हैं, भारत पे का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपको हर कंडीशन में अपने Bharat Pay account को डिलीट ही करना है तो इसके लिए यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक पॉपअप में आपको इसका अलर्ट मिल जाएगा कि अगर आपने एक बार अपने अकाउंट को डिलीट कर दिया तो फिर आप सेम नंबर से इन फ्यूचर भारत पे का यूज़ नहीं कर पाएंगे। अगर आपको फिर भी अपने फ़ोन पे अकाउंट को डिलीट करना है तो यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद ओटीपी एंटर करने का ऑप्शन आएगा और साथ ही आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी कोड आएगा जिसे आपको यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी कोड एंटर करने के बाद फाइनली सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका Bharat Pay account successfully delete हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप कभी भी अपने Bharat Pay account को डिलीट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।